स्वागत है आप सभी का lapete mein netaji में। आज हमारे साथ वो नेताजी होंगे जिनकी पार्टी चिंता में है और चिंतन में है। चिंतन वही करते हैं जिनको थोड़ी चिंता होती है। तो स्वागत करेंगे कांग्रेस के प्रमोद कृष्णम जी का। आचार्य जी, आपको कहा जाता है प्रियंका गांधी के सलाहकार हैं, सही है?
अब ये तो आप बताओ, मैं क्या कह सकता हूँ।
हम तो ये बोलेंगे वो आप ही हैं।
ऐसा मान लीजिएगा। क्यों फौजदार जी?
हम तो माने ही बैठे।
आप क्या चाहते हैं मैं हट जाऊं?
उससे प्रियंका गांधी जी का भला होगा या आपका? मंच पर हमारे साथ मौजूद है मेघश्याम मेघ, कवि सुदीप भोला, सरदार प्रताप फौजदार, अजय अंजाम और दमदार बनारसी। सरदार जी, आचार्य जी पहले भी आ चुके हैं।
हाँ जी जी, बहुत बार आए।
हाँ, और हर बार आप ही को लपेट के गए, इस बार आपके पास चैलेंज है।
हम्म वैसे अब कॉन्फिडेंस चिंतन के शिविर से आए हो जब से, कॉन्फिडेंस तो है गुरु तुम्हारे चेहरे पर, चाहे इधर हुआ हो चाहे इधर हुआ हो, पर वहां हुआ कुछ जरूर है। पहले हम चाहते हैं कि आपका स्वागत करें, और जैसे गुरुओं का स्वागत करते हैं वैसे इसके स्वागत के बाद में फिर हमारा आपसे कोई रिश्ता नहीं। बोला
मेरे गुरु की आज्ञा है और गुरु जी आपको प्रणाम करता हूं। सुनिएगा गुरु जी कि अभिनंदन अभिनंदन ये सौभाग्य हमारे हैं, आज लपेटे में देखो गुरुदेव पधारे हैं। अभिनंदन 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 ये सौभाग्य हमारे हैं, आज लपेटे में देखो गुरुदेव पधारे हैं। बिल्कुल ऐसी कीर्तन की फीलिंग आनी चाहिए अपने को। छंद लिए कोई बैठा है, कोई मुक्तक लाया, स्वागत वंदन गीत सुना मैं फूला नहीं समाया।
के काव्य सुमन अर्पित करने को, काव्य सुमन अर्पित करने को आतुर सारे हैं, आज लपेटे में देखो गुरुदेव पधारे हैं। अभिनंदन अभिनंदन ये सौभाग्य हमारे हैं। के तेजो महालय जैसा गुरुवर, रूप धवल उजियारा। आप लोग समझते तेजो महालय?
हाँ,
हाँ, बिल्कुल वैसे ही। तेजो महालय के जैसा गुरुवर, रूप धवल उजियारा, और विष्णु स्तंभ से ऊंचा है व्यक्तित्व तुम्हारा। कल की पीठाधीश हमारे प्यारे प्यारे हैं, आज लपेटे में देखो गुरुदेव पधारे हैं। अभिनंदन अभिनंदन। आखिरी का सुन लीजिएगा। लिबरल के संग परम सेक्युलर है गुरुवर का चिंतन, सदुपयोग ना किया राम का सत्ता का आकर्षण। अच्छा गुरुदेव, ये भाजपा बहुत बुरी पार्टी है, राम जी के नाम का दुरुपयोग करके सत्ता पाती है। और आपका एक बयान देख रहा था कि कांग्रेस राम के नाम का सदुपयोग सदुपयोग भी नहीं कर पा रही है। वैसे मैंने जब सोचा राम जी के बारे में तो राम जी खुद एक ऐसे व्यक्तित्व थे जिन्हें सत्ता का कोई लोभ ही नहीं था। सुनिएगा कि लिबरल के संग परम सेक्युलर है गुरुवर का चिंतन, सदुपयोग ना किया राम का सत्ता का आकर्षण। कांग्रेस ने तभी ना अपने भाग्य संवारे हैं, आज लपेटे में देखो गुरुदेव पधारे हैं। अभिनंदन अभिनंदन ये सौभाग्य हमारे हैं, आज लपेटे में देखो गुरुदेव। गुरुदेव बड़े इशारे में बात कही है।
अब मेरा नंबर है। एक प्रश्न है, सवाल है कि चापलूसी करनी किसकी है? प्रश्न है कांग्रेस में, प्रश्न है कि चापलूसी करनी किसकी है? बहुतों का तो ये प्रयास भी मिल गया है, जैसे बहुतों का तो ये प्रयास भी मिल गया है, कैप्टन और जाखड़ नहीं ढूंढ पाए, किंतु सिद्धू को चापलूसी पॉइंट मिल गया है।
प्रयास भी मिल गया। हाँ, बहुत अच्छे।
कि चापलूसी वाला सिद्धांत आज भी जारी है। चिंतन करके आए हो ना, तो मैं चिंतन शिविर के बाद में पूछ रहा हूं आपसे कि चापलूसी वाला सिद्धांत आज भी जारी है या प्रतिभा के लिए कोई द्वार खुल गया है, या प्रतिभा के लिए कोई द्वार खुल गया है। पर एक मुश्किल है सर, और बच्चों समझना कि प्रतिभा यदि मिल भी गई तो कौन जांचेगा उसे।
हाँ जिंदाबाद।
प्रतिभा यदि मिल भी गई तो कौन जांचेगा उसे। राहुल का तो खुद ही विश्वास हिल गया है कि जहां खड़े थे वहीं खड़े हो, कुछ करो सर। जहां खड़े थे वहीं खड़े हो, ओढ़े हुए फकीरी। जहां खड़े थे वहीं खड़े हो, ओढ़े हुए, और मेरी बात का समर्थन कर देना भाई, जहां खड़े थे वहीं खड़े हो, ओढ़े हुए फकीरी। क्या रखा है मौज करो, कहीं कर लो चमचागी।
तो आचार्य जी, ये दौर खत्म होगा पार्टी में? अभी हार्दिक जी भी चले गए यही कहते हुए, इसी तरह की चीजें कहते हुए,
देखिए, राजनीति में आना जाना तो लगा रहता है, ये तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन जाने के भी कारण हैं और आने के भी कारण हैं। अभी जाने का दौर चला है और भी कुछ लोग जाएंगे
और भी जा रहे हैं,
और भी जाएंगे, जाना भी चाहिए, क्योंकि जब आ, इस तरह का दौर आता है, इतिहास साक्षी है, तो पाले खिंच जाते हैं, यानी कि लाइन खिंच जाती है।
हम्म
कांग्रेस के साथ वही रहेगा जो महात्मा गांधी की विचारधारा पे चलेगा और सर्वधर्म समभाव की बात करेगा। अगर कोई कांग्रेस में सर्वधर्म समभाव और महात्मा गांधी की विचारधारा से सहमत नहीं होगा तो वो उसके लिए रास्ते खुले हैं। लेकिन हम सत्ता में आज नहीं हैं और भी अगले दस पंद्रह सालों तक सत्ता से बाहर हैं, तब भी हम अपने उसूलों से समझौता करने को तैयार नहीं हैं।
सत्ता के बिना पता कैसे लोगों को चलेगा कि आपके उसूल क्या हैं?
हमारे उसूल हैं कि हम मानते हैं कि ये देश सबका है। हमारे उसूल हैं कि हम ये मानते हैं कि इस देश की आज़ादी की लड़ाई में सभी धर्मों सभी धर्मों के लोगों ने अपनी अपनी कुर्बानियां दी हैं।
लोगों को आपके साथ आना चाहिए ना फिर।
हम ये मानते हैं कि ये देश ना किसी एक जाति का है, ना किसी एक धर्म का है, ना किसी एक भाषा का है। तो मैं कहना चाहता हूँ किशोर जी, और ये बहुत अच्छा है, ये सब सब बच्चे बैठे हैं कि मंदिर मस्जिद और शिवाला, वाह वाह। और मैं आपका भी सबका समर्थन चाहूंगा बच्चों कि मंदिर मस्जिद और शिवाला, किसने किस पर डाका डाला। मंदिर मस्जिद और शिवाला, किसने किस पर डाका डाला। बच्चों की मुस्कान का सदका, ये रखी तेरी कंठी माला।
हाँ।
मंदिर मस्जिद और शिवाला।